एक दफ़ा का जिक्र है कि किसी गांव के पास एक Jadugar रहा करता था। वो बहुत ही जालिम था। उसने अपना घर एक जंगल में बना रखा था। उस जंगल में कोई भी आता जाता नहीं था। अगर कोई गलती से लकड़ियां काटते वक्त जंगल के उस हिस्से की तरफ आ भी जाता तो Jadugar उसे अपनी जादुई ताकत से उसे बिल्ली या कोई और जानवर बना देता था और फिर वो शख्स कभी भी अपनी असली हालत में वापस नहीं आता था। एक दफ़ा शामू नाम का एक लकड़हारा जंगल के उस हिस्से की तरफ आ निकला। वो लकड़ियां काट रहा था जब Jadugar ने उसे अपने घर से अपनी जादुई ताकतों की मदद से देख लिया और गुस्से में उसे फौरन बिल्ली बना दिया। गांव वाले उस Jadugar से बहुत परेशान थे, मगर किसी के अंदर इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो इस जंगल में जाता और इस Jadugar का मुकाबला करता। लेकिन उस लकड़हारे का एक बेटा भी था जिसका नाम Saleem था। Saleem की वालदा बचपन में ही किसी बीमारी की वजह से फौत हो चुकी थी और उसकी परवरिश और उसकी परवरिश उसके वालिद साहब ने की थी। वो अपने वालिद साहब से बहुत प्यार किया करता था। वालिद साहब के बाद वो तन्हा हो चुका था। वो एक बहुत अच्छा लड़का था और दूसरों के काम आया करता था। इसलिए उसने अपने बाप के पीछे और गांव वालों की मदद करने के लिए जंगल में जाने का फैसला किया। उसे रास्ते मालूम नहीं थे, लेकिन वो ढूंढते ढूंढते जंगल में जा निकला और उदास होकर एक दरख्त के नीचे जा बैठा। उसे आसपास बहुत से जानवर नजर आए। वो समझ गया कि ये सब गांव के लोग हैं जिन्हें Jadugar ने बिल्ली या किसी और जानवर की शक्ल में बना दिया है। अभी वो इन सोचों में गुम ही था कि अचानक उसे आवाज सुनाई दी, Saleem, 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 मेरी बात सुनो। Saleem ये आवाज़ सुनकर घबरा गया। इसने घबराहट में आवाज़ का ताकुब करना चाहा, उसे ढूंढना चाहा, लेकिन उसे कुछ पता ना चला। उसे फिर आवाज़ आई, Saleem, मेरी बात सुनो, मेरी तरफ देखो। Saleem घबराया हुआ इधर उधर देख रहा था, मगर उसे कोई नजर नहीं आया।
फिर Saleem बोला, कौन है? तो अचानक उसे पता चला कि ये जो आवाज़ आ रही है ये एक दरख्त से आ रही है और उसने देखा कि उसके सामने वाला दरख्त बोल रहा है और दरख्त दोबारा से बोला, Saleem, मुझे भी उस Jadugar ने इस दरख्त में कैद किया हुआ है। मैं एक जिन हूँ, तुम वापस चले जाओ, नहीं तो वो तुम्हें भी किसी जानवर की शक्ल में तब्दील कर देगा। मगर Saleem बिल्कुल नहीं घबराया, बल्कि बोला कि मैं उस Jadugar का मुकाबला करना चाहता हूँ और अपने वालिद साहब को वापस लेकर ही जाऊंगा। दरख्त दोबारा बोला, Saleem, मैं तुम्हारी बहादुरी से बहुत मुतासिर हूँ और मैं तुम्हें एक राज की बात बताना चाहता हूँ। Jadugar को मारने का एक ही तरीका है। ये Jadugar के सोने का वक्त है। यहाँ से एक मील दूर एक ऐसे ही दरख्त के नीचे Jadugar ने एक परी को कैद कर रखा है। तुम उसे आवाज़ देकर तलाश करोगे तो भी तुम्हें वो नहीं मिलेगी, लेकिन तुम्हें उस तक पहुंचना होगा, क्योंकि आज़ाद होने के बाद वही तुम्हें Jadugar तक पहुंचाएगी। Saleem ने पूछा कि मुझे तो यहाँ के रास्ते भी नहीं मालूम, मैं दरख्त तक कैसे जाऊंगा? तो दरख्त दोबारा से बोला, Saleem, तुम्हारे पास ये जो बिल्ली घूम रही है, दरअसल ये तुम्हारे वालिद साहब हैं, जिन्हें Jadugar ने बिल्ली बना दिया है। ये तुम्हें उस दरख्त तक लेकर जाएंगे। Saleem बहुत हैरान हुआ और उसकी आंखों में खुशी से आंसू आ गए कि अगर वो इस Jadugar को मार दे तो वो अपने वालिद साहब को भी बचा सकता था। Saleem ने दरख्त का शुक्रिया अदा किया और बिल्ली के साथ चल पड़ा। जल्द ही वो उस दरख्त के पास पहुंच गया और Saleem ने उस परी को देख लिया। परी दरख्त से बंधी रो रही थी। Saleem ने उसे बोला, प्यारी परी, आप परेशान ना हो, मैं अभी आपको यहाँ से आज़ाद कर दूंगा। Saleem ने परी की रस्सियां खोल दी। परी आज़ाद होकर खुशी से झूम उठी और Saleem से बहुत ज़्यादा खुश हुई और बोली, Saleem, तुम बहुत अच्छे लड़के हो। मैं तुम्हें Jadugar को मारने का एक तरीका बताऊंगी। Saleem बहुत खुश हुआ और कहा, मुझे बताएं, मैं उस Jadugar से मुकाबला करना चाहता हूँ।
उस परी ने बताया कि Jadugar के घर के बाहर एक बहुत बड़ा दरख्त है। उस दरख्त के ऊपर एक पिंजरा है। उस पिंजरे में एक बहुत खूबसूरत तोता कैद है। अगर तुम उस तोते को मार दोगे तो Jadugar खुद ब खुद मर जाएगा। Saleem परी की बात फौरन समझ गया। उसने ये बातें कहानियों में भी सुन रखी थी। उसने परी का शुक्रिया अदा किया और परी हवा में गायब हो गई। जल्द ही Saleem Jadugar के घर के पास आ निकला। रात का वक्त हो चुका था और Jadugar सो रहा था। Saleem एक बाकायदा मंसूबे के साथ आहिस्ता आहिस्ता उस दरख्त के पास पहुंचा जिस पर वो पिंजरा मौजूद था। उस पिंजरे में एक तोता कैद था जिसमें Jadugar की जान थी। जब Saleem उस तोते के पास पहुंचा और तोते को मारने की कोशिश की तो तोता बोलने लगा, Saleem, मुझे तुम मत मारो, मुझे तुम मत मारो। लेकिन Saleem तोते की बातों में नहीं आया। तब तक Jadugar की आंख खुल गई और वो गुस्से से बाहर आया और कहा कि इस तोते को छोड़ दो वरना मैं तुम्हें जानवर बना दूंगा। Saleem ने तोते का गला दबाना शुरू किया और देखते ही देखते तोता मर गया और वो Jadugar भी ज़मीन पर तड़प तड़प कर मर गया और आग में तब्दील हो गया। इस तरह Saleem ने अपनी बहादुरी से उस Jadugar का मुकाबला किया। उस Jadugar के मरने की देर थी कि उसके जादू का असर ख़त्म हो गया और तमाम जानवर उसकी कैद से आज़ाद हो गए और वो बिल्ली जो उसको रास्ता दिखा रही थी अचानक तब्दील हो गई और उसने देखा कि उसकी बिल्ली की जगह उसके बाबा खड़े थे। Saleem दौड़ता हुआ गया और अपने बाबा से लिपट गया। उसके बाबा ने कहा कि Saleem, मुझे तुम पर बहुत फ़ख्र है। हर बाप को तुम जैसा बेटा मिलना चाहिए। तुमने गांव वालों की भी मदद की।
और मेरी भी।
तो दोस्तों, कैसी लगी आपको आज की कहानी? ज़रूर बताइएगा।